हेलो लेटल कीट्स कैसे हैं आप लोग कीट्स आज हम लोग पढ़ेंगे मैट्स का चैप्टर वन चैप्टर वन में है कमपैरिजन कमपैरिजन मिन्स क्या होता है कमपैरिजन मिन्स होता है तुलना, हम लोग आज तुलना करेंगे हम लोग जानेंगे बड़ा और छोटा में क्या अंतर होता है यहां पर देखिए पिक्चर बणा हुआ है यह है इसमॉल और यह है बीग ये small means क्या होता है small means होता है छोटा और big means बड़ा boy is small boy छोटा है man is big man means आदमी बड़ा है ये आप लोग देख सकते ये बच्चा छोटा है ना इसके तुलना में ये बच्चा छोटा है अब हम लोग दूसरा एक्जामपल देखते है rat is small rat means क्या होता है चूहा चूहा छोटा है चूहा आप लोगों ने देखा होगा घर में रहते हैं ना चूहे चूहे कितने बड़े रहते हैं छोटे से रहते हैं dog is big dog कुटा बड़ा है ये कुटा इस चूहे की तूलना में क्या है बड़ा है ये चूहा से कुटा क्या है बड़ा है चूहा छोटा है और ये कुटा बड़ा है dog is big rat is small अब हम लोग देखते हैं next example next example में क्या है tomato और pumpkin tomato means क्या होता है अब Healthy Hackets tomato folding होता है आप लोगों ने खाया होगा tomato घर में देखा है अब मम्मी को सब्जी बना ने बना बड़ा हमाट अब टमप्योग कर ती है और कद्दू का भी सब्जी बनता है आप लोगों ने देखा आना तो कदू और टमाटर में कौन छोटा होता है टमेटो इच स्मॉल पंपकीन इस बीग पंपकीन बड़ा है इस दोनों का तुलना किया जाए तो पंपकीन क्या है बड़ा है किस से टमेटो से पंपकीन बड़ा है आप लोगों को समझ में आया हम लोग कैसे small और वो big का comparison करेंगे चलिए आप लोगों को अगर समझ में आ गया तो इसके आगे इसका exercise बनाते है exercise में आप लोगों को क्या करना है kids देखें पहले heading देखतें क्या है color the green in small and brown in big picture छोटा जो picture है उसमें आपको कौन सा color करना है green color और जो बड़ा picture है उसमें कौन सा color करना है brown color तो इस दोनों में कौन बड़ा है और कौन छोटा है elephant बड़ा है और ये dog छोटा है तो बड़े में कौन सा color करना है brown color करना है और छोटे में कौन सा color करना है small color करना है आप लोग brown color जानते हैं ना पहचानते हैं न color brown, green, red तो उसमें से आपको green color किसमें करना है small में and big में brown next क्या है red and tree red small है and tree big है ठीक आपको tree में कौन सा color करना है tree में आपको करना है brown color and red में आपको करना है green color number two tick right the big and cross the small object जो बड़ा है उसको क्या करना है उसमें आपको right का tick लगाना है और जो छोटा है उसमें आपको cross करना है यह दोनों जो पतंग है kites है इस दोनों में जो बड़े हैं उसमें क्या करना है आपको right करना है और जो छोटा है उसमें आपको cross कर देना है यहां पे दो balloons है इस दोनों बैलोन्स में कौन सा वरा है ये वाला तो इसमें हमको right tick कर देना है और ये वाला छोटा है तो इसमें cross कर देना है आप लोगों को ये homework में बनाना है आप लोग इसे homework में कर ले और कल इसे group में pick click करके डाल दे Thanks little kids